Friends, watch full video carefully and अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और उसके साथ वाले बेल आइकन को भी क्लिक जरूर करिए, इससे आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशंस रेगुलरली मिलती रहेगी।
आइए देखते हैं लंबकोणीय ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप किस प्रकार से बनाए जाते हैं। सवाल है, आरएफ एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख मापनी पर उत्तरी गोलार्ध के लिए एक लंबकोणीय ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप की रचना कीजिए, अंतराल पंद्रह डिग्री हो। तो जैसा कि सवाल में आप देख रहे हैं, यहाँ पर आरएफ एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख लिखा हुआ है। लंबकोणीय ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप की रचना करनी है, अंतराल देखिए इसमें पंद्रह डिग्री का है। तो सबसे पहले हमारा अक्षांशीय विस्तार कहाँ कहाँ का बनेगा हमें यह देखना है। तो अक्षांशीय विस्तार देखिए कहाँ कहाँ का बनेगा। अंतराल अगर पंद्रह डिग्री का है तो हमारे अक्षांशीय विस्तार एक तो जीरो डिग्री, फिर पंद्रह डिग्री, फिर तीस डिग्री, पैंतालीस, साठ, पचहत्तर डिग्री और नब्बे डिग्री। तो इतने तो ये अक्षांशीय विस्तार बनेंगे जिसमें जीरो डिग्री से हम पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल पर अक्षांशीय विस्तार लिख लेंगे, जीरो, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पिछहत्तर और नब्बे के। इसके बाद हम कैलकुलेशन करेंगे, आर की वैल्यू निकालेंगे। आर बराबर होता है पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास वटे निरूपक भिन्न का हर। तो पृथ्वी का जो वास्तविक अर्धव्यास है वो है तिरसठ करोड़ पचास लाख। तो हम सबसे पहले तिरसठ करोड़ पचास लाख लिख लेंगे। इसके बाद ये निरूपक भिन्न का हर लिखा गया है। तो निरूपक भिन्न क्या है? निरूपक भिन्न है एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख। तो हर की बात की जा रही है, अंश एक होता है और बारह करोड़ पचास लाख जो लिखा गया है ये हर होता है, तो इसकी वैल्यू को यहाँ पर लिख देना है। तो वटे बारह करोड़ पचास लाख।
अब इसको काट देंगे तो हमारा जो आंसर आएगा पाँच दशमलव जीरो आठ सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है, तिरसठ करोड़ पचास लाख में भाग दे रहे हैं तो हमारा जो आंसर है वो सेंटीमीटर में आ गया है। अगर इस तिरसठ करोड़ पचास लाख को हम इंच में कन्वर्ट करें तो 25 करोड़ आ जाएगा। अगर इस हर को 25 करोड़ में लिखकर भाग देंगे तो यह जो आंसर आएगा यहाँ पर वो हमारा इंच में आंसर आ जाएगा। तो अभी हम ये सेंटीमीटर में ही करेंगे तो आइए देखते हैं कि लंबकोणीय ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप किस प्रकार से बनाया जाएगा। सबसे पहले हम पाँच दशमलव जीरो आठ सेंटीमीटर की एक रेखा खींच लेंगे। याद रहे ये पाँच दशमलव जीरो है और आठ, जीरो के बाद आठ जाना है तो वो तो लगभग ना के बराबर होगा। यहाँ पर देखिए पाँच दशमलव जीरो ये यहीं पर हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम एक रेखा पाँच सेंटीमीटर की खींच लेंगे। चांदे की सहायता से नब्बे डिग्री का एक कोण बना लेंगे इस प्रकार से। अब प्रकार को लेंगे, प्रकार को इस प्रकार से यहाँ पर कोने पर लगाकर इसको यहाँ तक ले जाइए पाँच दशमलव जीरो आठ सेंटीमीटर की रेखा तक, और यहाँ से एक चाप इस प्रकार से लगा लीजिए। अब यहाँ पर हमें इन कोणों को बनाना है जो हैं अक्षांशीय विस्तार जीरो, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पिछहत्तर और नब्बे के। तो इसमें यहाँ पर इस प्रकार से चांदे को रखिए और यहाँ पर देखिए जीरो, ये वाला जीरो, जीरो, दस, बीस, तीस ये लिखा हुआ है, ये नब्बे तक गया हुआ है। इस कोण पर ही हमें ये अक्षांशीय विस्तार काटने हैं। जीरो का यहाँ पर बना हुआ है, हम पॉइंट बना लेंगे। जीरो के बाद पंद्रह, पंद्रह के लिए ये दस है और ये बीस है और इन दोनों के बीच में यहाँ पर है पंद्रह, हमें केवल पॉइंट बना लेना है। पंद्रह हो गया, यहाँ पर तीस, ये हो जाएगा चालीस के बाद ये जो रेखा जा रही है ये है पैंतालीस, उसके बाद साठ यहाँ पर है, साठ के बाद पिछहत्तर, यहाँ पर है सत्तर और पाँच जाएंगे पिछहत्तर और नब्बे का ये कोण बना हुआ है। तो चलिए इनको मिला लेते हैं और इन्हें पूरा इस चाप तक मिला लेना है। पंद्रह, ये हो जाएगा तीस, पैंतालीस, साठ और ये हो जाएगा पचहत्तर का। तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। इसके बाद हमें एक काम ये करना है, तो आधार मानकर हमें एक 90 डिग्री का कोण इस प्रकार से खींचना है। तो चलिए इसको कर लेते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर इसको रख देंगे इस प्रकार से 90 डिग्री पर, और ये 90 डिग्री पर इस प्रकार से यहाँ पर एक निशान लगा लेंगे। इसको इस प्रकार से खींच लेना है। आगे का काम ये करना है कि इसको हमें इस पॉइंट को मिलाकर एक सीधी लाइन इनको खींच लेनी है, बिल्कुल सीधी लाइन इस प्रकार से खींच लेंगे। ये जीरो हो जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए ये पंद्रह का गया हुआ है, पंद्रह के लिए भी इस प्रकार से रखिए और यहाँ से एक लाइन खींच लीजिए तो ये पंद्रह हो जाएगा। यहाँ पर आइए तीस पर, तीस के सामने भी इस प्रकार से लाइन खींच लेंगे, ये हो जाएगा पैंतालीस, यहाँ पर है साठ, ये है पचहत्तर और यहाँ पर नब्बे का बना हुआ है। अगला काम ये करना है कि इनको हमें लिख लेना है। ये है पंद्रह डिग्री, तीस, पैंतालीस, साठ, पिछहत्तर और ये है नब्बे डिग्री का। अब यहाँ पर एक डायग्राम तो हमने ये बना लिया है। अब इसकी मदद से देखते हैं कि लंबकोणीय ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप बनाए कैसे जाएगा। सबसे पहले एक सीधी लाइन इस प्रकार से कोई भी सीधी लाइन खींच लीजिए। इस प्रकार से बीच में एक बिंदु रखकर 90 डिग्री का कोण ऊपर और नीचे की ओर खींच लीजिए, बिल्कुल इस प्रकार से। इस 75 वाली दूरी को इस प्रकार से लीजिए। यहाँ पर ये ऊपर के जो भाग बने हैं हमें इन्हीं को लेना है। तो हम यहाँ पर इसको ये देखिए 75 पर लेकर आए हैं इस जगह पर, और इसी के बराबर यहाँ पर एक वृत्त बना लेंगे।
तो इस प्रकार से हमने ये 75 का वृत्त बना लिया है। अब 60 का वृत्त बनाएंगे, प्रकार को 90 पर ही रखेंगे और 60 की दूरी को ले लेंगे। यहाँ पर ऊपरी भाग इस प्रकार से 60 को लेंगे और 60 डिग्री का एक वृत्त बना लेंगे इस प्रकार से। तो इसी प्रकार से हमें यहाँ पर देखिए 90 पर प्रकार की कोण को रखना है, 60 हो गया, इसको आगे बढ़ाएंगे 45 पर ले जाएंगे और वृत्त बनाएंगे, फिर 30 पर ले जाकर वृत्त बनाना है, फिर आगे बढ़ाएंगे 15 पर वृत्त बनाएंगे और 0 डिग्री का वृत्त इस प्रकार से 0 पर लेंगे और फिर 0 का भी एक वृत्त बना लेंगे। तो इस प्रकार से हमने 0 का भी वृत्त बना लिया है। तो ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। अब हमें अगला काम ये करना है कि ये जो बाहरी लाइनिंग है इसको हमें मिटा देना है। अब हमें यहाँ पर लिख लेना है, ये है 0 डिग्री देशांतर रेखा, तो यहाँ पर 0 डिग्री लिख देंगे। ये है 90 डिग्री ईस्ट और यहाँ पर होगा 90 डिग्री वेस्ट, यहाँ पर 180 डिग्री। अब इसके बाद हमें चांदे की सहायता से 15-15 डिग्री के कोण 90-90 डिग्री पर काट लेने हैं। इस प्रकार से इसको 90 डिग्री पर रखिए और यहाँ पर 15-15 डिग्री के अंतर पर हमें पॉइंट निशान बना लेने हैं। तो 10 यहाँ पर है, 15 यहाँ पर है, 15, फिर 30, 45, 60, 75 और ये 90 का हो गया। अब देखिए ये निशान यहाँ पर बने हुए हैं। हमें इन निशानों को ये जो 0 डिग्री पर खींचा गया है वृत्त, इसी तक बनाना है। इसको खींचने के लिए आप एक साथ में दो तरफ खींच सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पर इसको रखा है, ये 15 डिग्री का है, इसको मिलाते हुए आगे तक हम खींच ले जाएंगे तो ये भी हमारा काम कर जाएगा। तो इस प्रकार से बनाइए। ये हो गया 15 डिग्री, यहाँ पर हमने 30 डिग्री को लिया है, तो यहाँ से खींचिए, ये सीधे खींच लीजिए पूरा, ये हो जाएगा 30 डिग्री। यहाँ पर फिर से रखिए 45 पर, तो 45 दक्षिण की तरफ भी शो करेगा, तो ये हो गया 45।
ये हो गया साठ, यहाँ पर है पचहत्तर डिग्री का, तो इस प्रकार खींच लीजिए, ये हो गया पचहत्तर डिग्री का। इसके बाद यहाँ पर फिर से प्रकार को रखेंगे और वही काम करेंगे, नब्बे डिग्री का ही कोण खींचेंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए हम नब्बे डिग्री का कोण किस प्रकार से खींचते हैं। इस तरफ तो हमने जब बांटा था तो जीरो यहाँ से लिया था, जीरो लिखा है, दस लिखा है, बीस लिखा है, तो पंद्रह तीस पैंतालीस कोणों को निशान लगाया था। क्योंकि यहाँ से हमें पॉइंट लगाना है उल्टे की तरफ से, तो हम क्या करेंगे कि ये जो ऊपर लिखा है जीरो दस बीस, इसको लेकर जाएंगे और नब्बे तक इसको बांट लेंगे। तो दस के बाद यहाँ पर होगा पंद्रह, तो ये पंद्रह पे निशान लगा लिया। अब है तीस, तीस पर निशान लगा लिया, यहाँ पर तीस लिखा है तीस, पैंतालीस का चालीस और पाँच यहाँ पर है पैंतालीस, पैंतालीस के बाद साठ निशान लगा लिया, साठ के बाद पचहत्तर, पचहत्तर पे यहाँ पर निशान लगा लिया। तो हमें सारे पॉइंट यहाँ पर मिल गए। अब इनको भी उसी प्रकार से खींचना है, ऊपर से नीचे तक खींच लेंगे। और ये हो जाएगा पचहत्तर डिग्री का। तो देखिए इस प्रकार से हमने इसको पूरा बना लिया है। अब हमें लिखने का काम करना है, तो लिखेंगे किस प्रकार से। जीरो डिग्री तो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो जीरो से इधर की ओर जाएंगे एक सौ अस्सी तक और जीरो से इधर भी एक सौ अस्सी तक जाएंगे। याद रहे इधर की ओर ये पूर्वी गोलार्ध है और इधर की ओर पश्चिमी गोलार्ध है, और यहाँ पर नॉर्थ की लोकेशन जो है वो ऊपर की ओर है, तो इसलिए ये दोनों भाग में ये बटा हुआ है। पूर्वी गोलार्ध इधर है, पश्चिमी गोलार्ध इधर है, इसीलिए इसे दोनों तरफ लिखा जाएगा। इधर लिखेंगे पंद्रह डिग्री, तीस, पैंतालीस, साठ, पिछहत्तर और ये हो गया नब्बे। नब्बे के बाद एक सौ पाँच डिग्री, एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक।
150, 165 और यहाँ पर हो जाएगा 180 डिग्री। बिल्कुल इसी प्रकार से यहाँ भी हमें लिखना है पश्चिमी गोलार्ध में भी। यहाँ पर 15 डिग्री, 30 डिग्री, 45, 60, 75 और यह हो जाएगा 90 डिग्री। इसके बाद 105, 120, 135, 150, 165 और यहाँ पर 180 डिग्री। यहाँ पर बीच में हमें नॉर्थ लिख देना है। नॉर्थ की लोकेशन यहाँ पर है जो है 90 डिग्री की, ये है 0 डिग्री का, तो यहाँ पर 0 डिग्री लिखिए। उसके बाद है 15 डिग्री, ये है 30 डिग्री का वृत्त, 45 डिग्री का वृत्त, ये है 60 डिग्री और यहाँ पर है 75 डिग्री। और नॉर्थ की पोजीशन जाहिर सी बात है ये 90 डिग्री का होगा। अगर आप चाहें तो इसमें 90 लिख सकते हैं, अन्यथा यहाँ पर एन लिखने से ही काम चल जाएगा। इतना हो जाने के बाद लंबकोणीय ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप बनकर पूरी तरह से तैयार है। आगे यहाँ पर आरएफ लिख देना है, आरएफ एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख।